खबर आपको बता दें कि केंद्र के अध्यादेश को लेकर कांग्रेस की बैठक हुई है। अध्यादेश के मुद्दे पर आपका साथ नहीं देगी कांग्रेस। delhi कांग्रेस ने आम आदमी पार्टी के साथ गठबंधन का विरोध किया है। आम आदमी पार्टी को समर्थन के विरोध में delhi कांग्रेस के नेता ये बड़ी और अहम जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं, जहां पर केंद्र के अध्यादेश को लेकर कांग्रेस की बैठक हुई है और अध्यादेश के मुद्दे पर आपका साथ नहीं देगी कांग्रेस। delhi कांग्रेस ने आम आदमी पार्टी के साथ गठबंधन का विरोध किया है। ये बड़ी और अहम जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं, जहां पर केंद्र के अध्यादेश को लेकर कांग्रेस की ये बैठक हुई है और अध्यादेश के मुद्दे पर आम आदमी पार्टी का साथ नहीं देगी कांग्रेस पार्टी। delhi कांग्रेस ने आम आदमी पार्टी के साथ गठबंधन का विरोध किया है और आपके समर्थन के विरोध में delhi कांग्रेस के नेता नजर आए हैं। ये बड़ी और अहम जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं, जहां पर अध्यादेश के मुद्दे पर आम आदमी पार्टी को समर्थन नहीं देगी कांग्रेस पार्टी, आपके साथ गठबंधन का विरोध delhi कांग्रेस ने किया है। ये बड़ी और अहम जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। केंद्र के अध्यादेश को लेकर कांग्रेस की बैठक हुई है और बैठक में आम आदमी पार्टी के साथ गठबंधन का विरोध किया गया है। आम आदमी पार्टी को समर्थन के विरोध में delhi के कांग्रेस नेता केंद्र के अध्यादेश को लेकर कांग्रेस की ये बैठक हुई है। delhi मुख्यालय में ये बैठक हुई है और आम आदमी पार्टी के साथ गठबंधन का विरोध करते नजर आए हैं आम आदमी। और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे वरिष्ठ संवाददाता राजकुमार चौधरी हमारे साथ जुड़ गए हैं। राजकुमार, अध्यादेश के मुद्दे पर आम आदमी का साथ नहीं देगी कांग्रेस पार्टी और इसको लेकर ये बैठक हुई है और बैठक में ये फैसला लिया गया है, क्या कुछ विशेष जानकारी?
देखिए दिव्या, इस मामले में अपडेट ये है कि इस मसले को लेकर तमाम तरह के प्रयास चले थे। आम आदमी पार्टी की तरफ से कांग्रेस का दरवाजा खटखटाया गया था कि इस अध्यादेश का जो मामला उनका चल रहा है इसमें तमाम विपक्षी दल जो है वो आम आदमी पार्टी का समर्थन कर रहे हैं, लेकिन क्योंकि कांग्रेस बड़ा विपक्षी दल है इसलिए उसके समर्थन की भी आवश्यकता थी।
हम्म हम्म
आम आदमी पार्टी के मुखिया अरविंद केजरीवाल ने उनका दरवाजा खटखटाया, लेकिन क्योंकि अहम मुद्दा है उस पर आज एक चिंतन मंथन मनन करने के लिए एक बैठक राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के द्वारा बुलाई गई कांग्रेस मुख्यालय पर।
हम्म
इस बैठक में राहुल गांधी के अलावा केजी वेणुगोपाल और वेणुगोपाल के साथ साथ दो वरिष्ठ लोग जो दिग्विजय सिंह और एक और नेता की बात निकल के आ रही है, इन सबने बैठ के मंथन किया और मंथन चिंतन मनन के बाद एक निर्णय ये लिया कि हम लोग आम आदमी पार्टी के साथ खड़े नहीं होंगे।
हम्म
तो कांग्रेस ने बिल्कुल स्पष्ट तौर पे अपनी तरफ से पत्ते बिल्कुल क्लियर कर दिए हैं कि वो आम आदमी पार्टी से दूरी बना के रखेगी।
हम्म राजकुमार जी, अगर देखा जाए तो आम आदमी पार्टी का अब अगला कदम क्या होगा कांग्रेस के इस फैसले के बाद?
देखिए, आम आदमी पार्टी स्वाभाविक तौर पर एक नई पॉलिटिकल पार्टी के तहत जिस तरीके से वो लोकपाल के बिल को लेके आए, एक मिशन, एक आंदोलन को लेके सामने आए। लेकिन अगर delhi की बात कर लें तो delhi की 70 विधानसभा सीटों पर एक समय ये था कि कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के बीच में चीजें रहती है, तो स्वीप मतलब विरोध नाम की वहां पे चीज नहीं रही। केवल 70 में से अगर 67 विधायक लेकर delhi में उन्होंने अपनी सरकार बना ली तो अपना जनाधार कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी खोजती हुई नजर आ रही है।
हम्म हम्म
लेकिन जिस तरीके से कांग्रेस ने एक दूरी बनाई है, उस तरीके से स्वाभाविक तौर पर एक बात बिल्कुल क्लियर हो गई है कि आगामी लोकसभा चुनावों में भी जिस प्लेटफॉर्म पर आम आदमी पार्टी खड़ी होगी, कांग्रेस बिल्कुल खड़ी नहीं होगी।
हम्म हम्म
तो कांग्रेस कहीं ना कहीं इसमें विपक्ष का जो मसला है, अब देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि इसमें किस तरीके के निर्णय लिए जाते हैं। लेकिन जब किसी से आप समर्थन मांगने के लिए जाते हैं, आम आदमी पार्टी समर्थन मांगने के लिए गई और कांग्रेस ने बिल्कुल स्पष्ट तौर पर उसको समर्थन देने से मना कर दिया, अपने पत्ते बिल्कुल क्लियर कर दिए।
हम्म हम्म हम्म
आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच की जो बार्गेनिंग थी वो बिल्कुल खत्म हो गई है।
हम्म
देखना दिलचस्प होगा कि अब आम आदमी पार्टी इस मसले पर किधर और क्या रुख लेती है।
हम्म राजकुमार, अगर देखा जाए तो ये समझना भी काफ़ी दिलचस्प होगा कि एक प्लेटफॉर्म पे दोनों खड़े नहीं हो रहे हैं। इसके पीछे वजह ये भी हो सकती है क्योंकि जहां पर भी कांग्रेस विपक्ष के तौर पे जो खड़ी होती थी, चाहे वो गुजरात हो या delhi हो, कहीं पे भी, जैसे delhi में भी कांग्रेस की सरकार थी, वहां पर आम आदमी पार्टी ने अपना जगह बना लिया। अगर punjab की बात करें तो वहां भी कुछ ऐसा ही देखने को मिला। और गुजरात की बात करें तो गुजरात में भी कांग्रेस विपक्ष के तौर पर, एक मजबूत विपक्ष के तौर पर खड़ी होती थी, लेकिन वही आम आदमी पार्टी उस जगह पर जाकर कहीं ना कहीं कांग्रेस के वोट काटने का काम करती है। और शायद एक ये भी वजह हो सकता है कि आम आदमी पार्टी से मुंह फेरते नजर आ सकते हैं कांग्रेस पार्टी।
देखिए दिव्या, बिल्कुल निश्चित तौर पर आपने बिल्कुल जो बात कही है उस बात में इसलिए भी दम है और इसलिए भी उसमें उन तथ्यों को हम लोग डिस्कस कर सकते हैं कि आम आदमी पार्टी का जो अस्तित्व था, जो खड़ी हुई, कांग्रेस के रणनीतिकारों को ऐसा लगता है कि आम आदमी पार्टी उसकी वोट काटती है, मतलब एक तरह से वो उसको भारतीय जनता पार्टी की बी पार्टी के तौर पर स्वाभाविक तौर पर मानते हैं।
हम्म हम्म हम्म
और कांग्रेस के जो रणनीतिकार हैं उन्होंने एक बात ये तय कर रखी है कि आम आदमी पार्टी से जितनी दूरी बना के रखेंगे उतना ही उनके लिए आने वाले समय में भविष्य में ठीक है।
हम्म
और क्योंकि आम आदमी पार्टी के पास जो वोट ट्रांसफर हो रहा है, कांग्रेसियों को ऐसा लगता है, कांग्रेस के रणनीतिकारों को ऐसा लगता है कि वो जो पारंपरिक वोट है वो कांग्रेस का वोट है।
हम्म हम्म
तो स्वाभाविक तौर पर राजनीति में क्योंकि दो पटरी की तरह साथ साथ चलना होता है लेकिन मिल नहीं पाते हैं, तो विचारधाराएं कहीं ना कहीं अलग बनानी होती है। ये भी एक बड़ी वजह के तौर पर, क्योंकि कांग्रेस अपने भविष्य को देख रही है, कांग्रेस एक राष्ट्रीय पार्टी है, नेशनल पार्टी है, वो आने वाले समय में लोकसभा के चुनावों में उसको जाना है। और delhi, क्योंकि delhi देश की राजधानी है और वहां पर जिस तरीके से कांग्रेस के वोट और परसेंटेज को अपनी तरफ डाइवर्ट किया और आम आदमी पार्टी बिल्कुल स्वीप जो है वो अपना सरकार चला रही है, तो वो अब कांग्रेस को भी बिल्कुल लगता है कि आम आदमी पार्टी से दूरी बना के उन्हें रखनी चाहिए।
हम्म हम्म ठीक है राजकुमार, शुक्रिया तमाम जानकारी साझा करने के लिए। नजर बनाए रखिएगा, अपडेट्स लेते रहेंगे।